नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। इस समय पूरी दुनिया युद्ध, गुबार और भीषण अशांति में घिरी हुई दिखाई दे रही है। एक के बाद एक जो तस्वीरें आ रही हैं वह विचलित करती हैं और शांति कितनी दूर है इसको लेकर एक कयास लगाने पर हमें आपको मजबूर करती हैं। 24 फरवरी से रूस और यूक्रेन के बीच जो तनाव है, जो युद्ध है, जिस तरह से पूरा का पूरा मोमेंटम बिल्डअप हो रहा है, उस पर लगातार हम आपसे बात कर रहे हैं। आज तकरीबन 20वां दिन है और इसी बीच बातचीत का भी सिलसिला दोनों तरफ से सामने आता है और यह बहुत अहम है क्योंकि हम जानते हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति भी यह संकेत दे रहे हैं कि 23-24 मार्च को वो NATO के जो लीडर्स हैं उनके साथ इस पूरे प्रकरण पर बातचीत करने जा रहे हैं। इसमें बातचीत का जो सिलसिला है वह कहां तक हो सकता है, क्या गुंजाइश हो सकती है, इन तमाम पहलुओं पे हम बातचीत करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की, देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। प्रबीर, ये बताएं कि दोनों देशों के बीच आज की तारीख में बातचीत की कितनी गुंजाइश है? क्या जिस समय इतना तनाव है उसमें बातचीत के कुछ संकेत आपको दिखाई दे रहे हैं, कुछ सूत्र हम ढूंढ सकते हैं?
देखिए, बातचीत तो लगातार चल ही रही है, ऐसा नहीं कि बातचीत इस दौरान हुई ही नहीं है। बेलारूस में तीन सेशंस हो चुके हैं बातचीत की, और इस बार खासियत जो है कि दोनों तरफ से ये बोला गया है कि हम शायद एक सेटलमेंट के बहुत नज़दीक हैं। उसमें जो यूक्रेन की जो रिप्रेजेंटेटिव है वह जहाँ वहाँ गए और बातचीत किया। मैं टर्की की बातचीत को इस पर छोड़ रहा हूँ जिसमें दोनों देशों के फॉरेन मिनिस्टर्स ने बातचीत की थी। बेलारूस में नट्स एंड बोल्ट जिसे कहते हैं संबंध की बात हो रही है कि क्या होगा, तो उसमें यूक्रेन का जो रिप्रेजेंटेटिव है उसने बताया है ये कि हम सिर्फ ये नहीं कि शांति के पास पहुंच गए, कुछ दिनों में शायद हम इसका संधि पत्र भी तैयार कर पाएंगे। मैटर ऑफ डेज उनका जो कहना है, ये भी हमको मानना पड़ेगा कि मैटर ऑफ डेज लगता है कि हो जाएगा, पर खाई जो है वो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा नहीं है पर काफ़ी गहरा हो सकता है। इसीलिए ये कहना कि शांति हो जाएगा इस वक्त, जब तक वो शांति शांति पत्र दस्तखत नहीं होता तब तक हमें सोचना पड़ेगा होगा या नहीं होगा। इसमें स्पॉइलर जिसे कहते हैं वो है NATO. NATO के जो ताकतें हैं, ख़ासतौर से America, बाइडेन की जो बात कर रहे हैं कि वो चाहते हैं कि जंग चले, जंग अगर चले तो रूस को एकदम कोने में कर देना उनके लिए आसान है दुनिया के स्तर पे। तो उनका जो लक्ष्य है वो यूक्रेन को बचाना नहीं है, क्योंकि यूक्रेन को तो लगातार वो खतरे में झोंक रहे हैं, कह के आपको अस्त्र दे देंगे, आपको हम बातचीत कर रहे हैं, क्या नो फ्लाई जोन भी कर सकते हैं या नहीं।
जी। हम्म।
तो ज़ेलेंस्की लगातार उनको अपील कर रहा है कि नो फ्लाई जोन कर दीजिए। नो फ्लाई जोन का मतलब है कि America NATO की जो हवाई जहाज़ें हैं वो रूस के हवाई जहाज़ों से लड़े यूक्रेन के एयर स्पेस में। वो करने का मतलब जंग दुनिया के स्तर पे शुरू हो जाए।
मतलब बड़े पैमाने पर हो जाएगी, मल्टी मल्टी हम्म।
बड़े पैमाने नहीं, वर्ल्ड वॉर है, बड़े पैमाने में कहना गलत होगा। NATO की हवाई जहाज अगर रूस की हवाई जहाज़ों से टक्कर लेता है, इसका मतलब एयर वॉर कर रहे हैं, इसका मतलब NATO और रशिया के बीच में जंग शुरू हो गया है। और यही NATO के जो लीडर्स हैं वो भी कह रहे हैं नो फ्लाई जोन करने का मतलब जंग है, जो ना नाभिकीय अस्त्र दो देशों में पास है उन देशों में जंग शुरू हो जाएगा। ये तो हम कर नहीं कर, कर नहीं पाएंगे। अगर नहीं कर पाएंगे तब अस्त्र क्यों NATO भेज रही है यूक्रेन में, क्यों उनको उकसा रही है कि अब लड़े जाओ?
हम्म।
ये तो सवाल है कि शांति की कोशिश सबकी तरफ से इस वक्त होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये नहीं होगा, यूक्रेन को अकेला रूस के सामने इस तरह से जंग में झोंक देने का मतलब है, जो मैं पहले भी कह, कह चुका हूँ, तो NATO wants to fight Russia to the last Ukrainian. ठीक है, ये
जी, कि आखिरी आखिरी यूक्रेनियन को जब तक वो झोंक नहीं दे आग में।
झोंक न दे आग में तब तक जो है चलता रहे।
जी।
उनके लिए दुनिया के स्तर में फ़ायदा ये है कि रूस को उन्होंने आइसोलेट कर दिया है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उन पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा है। दुनिया के बहुत कम देशों ने सैंक्शन लगाया है, पर जो लगाया है जिसको फॉरेन रिजर्व करेंसी जो मानते हैं उनमें प्रमुख देश है euro, European Union, pound, British, United Kingdom और America खुद डॉलर।
ji.
ये तीन मिलके दुनिया की जो सबसे बड़े रिजर्व करेंसीज है, तीन मिलके ये चलाते हैं। और इसके बाद चीन का स्थान आता है।
और वो लगातार चीन को भी बोल रहे हैं कि आप रूस के साथ मत खड़े होइए, नहीं तो आपको भी हम निशाने पर लेंगे।
हाँ, तो निशाने पर लेना शायद मुश्किल होगा उनके लिए, क्योंकि चीन की भार इस वक्त जो है, जैसे कहते हैं कि दुनिया की trade देखें तो America से वो दुनिया का trade चीन की तरफ चला गया है। सबसे ज़्यादा मुल्क अगर आज है जो trade करते हैं, उनकी सबसे बड़ा एक्सटर्नल पार्टनर चीन है, America नहीं, जो 20 साल पहले America था। तो ये जो परिवर्तन हुआ है जिसके वजह से चीन का फॉरेन एक्सचेंज जो एक्चुअली यूरोपियन डॉलर या डॉलर में रखता है, यूरो डॉलर, डॉलर यूरोस में रखता है, वो करीब दो ट्रिलियन के आसपास पहुंच चुका है। <coughs> तो ये जो है America चीन के साथ अगर अर्थनीतिक तौर पे तौर पे टक्कर लेता है तो दुनिया दो टुकड़े हो जाएंगे, वो सबको मालूम है और वो किसी के लिए अच्छा नहीं होगा, America के लिए नहीं, ये तो उनको मालूम है। तो इसीलिए जंग को कितना दूर वो चलाना चाहता है ये सवाल है। और मुझे लगता है कि यूक्रेन या रूस दोनों विध्वस्त हो जाए, इससे America खुशी होगा, क्योंकि उनको लगेगा यूरोपियन यूनियन को उन्होंने अपने साथ पूरी तरह से समेट लिया है।
आपको नक्शे की तरफ ले चलती हूँ, जो अभी हाल में जो हमला हुआ है जिसमें बताया जा रहा है और वेस्टर्न कंट्रीज का भी कहना है कि भाई वेस्टर्न यूक्रेन पे जो हमला हुआ है उसको लेकर काफ़ी चर्चा है कि ये बिल्कुल पोलैंड के कुछ किलोमीटर दूर उसकी सरहद से है। तो ये जो हमला है इसको लेकर रूस का दावा अलग है, NATO का दावा अलग है, पोलैंड को लेकर दावा अलग है। ये जो हमला है ये कैसे देखा जा सकता है?
देखिए, न्यूयॉर्क टाइम्स की आज की रिपोर्ट हमारी नहीं है, न्यूयॉर्क टाइम्स की है, जो कि America परस्त ही है <laughs> मानना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा है कि एक NATO ट्रेनिंग सेंटर था जहां पर NATO के फोर्सेस यूक्रेन के फोर्सेस को ट्रेनिंग देते थे और वहां से अमरीकी जो फोर्सेस थे उनको एक महीना पहले वहां से वापस लिया गया है। तो ये एक NATO ट्रेनिंग सेंटर जो था वो तो आपका यूक्रेन को जो आर्म्स वगैरह NATO दे रहा था उसमें ट्रेनिंग दे रहा था, ये तो साफ है। इस बार जो ख़ास चीज़ इसमें है, जो अगेन न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट से है, कि वहाँ पर यूक्रेन से जो बाहर से जो आ रहे थे, जिसको रशिया मर्सनरीज कहता है, दूसरे लोग कह रहे हैं कि नहीं तो वो तो उदारपंथी लिबरल डेमोक्रेसी को बचाने के लिए जा रहा था, पीस कीपर्स लड़ाई करने के लिए जा रहा था।
पीस कीपर्स।
और कुछ कहते हैं कि जो न्यू फैशिस्ट ताकतें जिसका यूक्रेन में काफ़ी फ्रेटर्नल रिलेशनशिप है उनको मदद करने लिए जा रहे थे, वो छोड़े किस वजह से जा रहे थे, पर ये वहाँ पर इस ट्रेनिंग सेंटर में उनको आर्म्स वगैरह दे के उनको ट्रेनिंग दी जा रही थी लड़ाई में जोड़ने जोड़ने के लिए, उस सेंटर को उन्होंने टारगेट किया है। ये मैं जो कह रहा हूँ कि तो रश रूस का ये कहना है, न्यूयॉर्क टाइम्स भी इसको स्वीकार किया है कि हाँ हकीकत यही है। तो इसको एक लेजिटिमेट टारगेट ऑफ वॉर मान सकते हैं, क्योंकि अगर बाहर से शक्तियाँ आ रही है वहाँ जंग करने के लिए तो तो नेचुरल एक टारगेट बन जाता है। वेस्टर्न यूक्रेन में रहना ना रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे यूक्रेन की अगर टारगेट जो रशियन फोर्सेस होगा तो ये तो कहीं पर मार करने की वो अगर चाहते हैं, वो कह सकते हैं हमारे ऊपर मार हो रही है हम भी मार कर सकते हैं, करने का काबिलियत है नहीं अलग बात है।
हम्म तो आपका कहना है कि ये युद्ध में इस तरह के टारगेट अवश्यंभावी टाइप हैं?
क्योंकि नहीं तो वो सब उनके फ्रंट लाइन में आते और दस हज़ार, बारह हज़ार सेनाएँ तो उनको पहले मारने का तो उनकी ये बात तो ज़ाहिर है कि वो करेंगे।
इसी से जुड़ा एक सवाल है रिफ्यूजीज़ का और सैंक्शंस का। दोनों चीज़ें हैं जो बहुत अहम हैं और जिस तरह की तस्वीरें आ रही हैं उससे लग रहा है कि बड़े पैमाने पर यूक्रेन निवासी छोड़ के जा रहे हैं अलग-अलग देशों में जो सीमावर्ती देश हैं, पोलैंड, बेलारूस, तमाम जगहों पे, और इसी में काफ़ी सिविलियन कैजुअलिटीज़ की भी खबरें हैं। तो ये जो पूरा का पूरा दृश्य इस समय दिखाई दे रहा है, उससे लगता है कि यूक्रेन की एक बड़ी आबादी जहां पे हमले हैं वह जा रही है।
देखिए, ये तो पहले से कहा गया है कि यूक्रेन से कम से कम चार पाँच मिलियन रेफ्यूजीज बनने की संभावना है। छोटे देश उससे, सीरिया हो, इराक हो, अफ़गानिस्तान, जो भी नंबर्स पे इतना कम नहीं है, फिर भी कम ही तो है यूक्रेन से, तो वहाँ से चार से दो मिलियन, तीन मिलियन रिफ्यूजीज निकले हैं जंग के वजह से। तो यूक्रेन को देखते हुए लग रहा था यहाँ से चार मिलियन, पाँच मिलियन तक रिफ्यूजीज जा सकते हैं। और उसमें अभी अभी तक जो आंकड़े हैं 2.5 मिलियन यूक्रेन से रेफ्यूजीज बन चुके हैं। उस पर अगर आप मैप को देखें दोबारा तो देखेंगे कि एक बहुत बड़ा हिस्सा गया है पोलैंड को, कुछ हिस्सा गया है मोल्डोवा, हंगरी इन जगहों पे, रोमानिया इन जगहों पे, एक बहुत बड़ा हिस्सा गया है बेलारूस जिसके बारे में कोई चर्चा नहीं हो रही है, और एक हिस्सा गया है रशिया में, रूस में भी गया है, क्योंकि वो पहले से ही उन्होंने करीब फिफ्टी सेवेंटी थाउजेंड को उन्होंने कहा था रूस में आ जाए कि जंग होने की संभावना है।
रूस में भी गया है।
डोनेट्स्क का लुगांस्क में जो लोग हैं उनका एक हिस्सा रूस में पहले गया था, पर ये जो मैं बेलारूस पे जाने की बात कर रहा हूँ ये यूक्रेन के नॉर्दर्न पार्ट से गया है, नॉर्दर्न ईस्टर्न दोनों पार्ट से गया है।
अब मैं चाहूँगी कि हम चलते हैं यूरोप से निकलकर लातिन America की तरफ। वहाँ पर भी काफ़ी अलग-अलग ढंग की परिघटनाएं हैं जिन पे हम पहले भी नज़र बनाए हुए थे, लेकिन जिस तरह से चिली में और उसके समकक्ष कोलंबिया में सत्ता परिवर्तन हुआ है, नया नेतृत्व आया है, बहुत नौजवान नेतृत्व आया है, इससे क्या लातिन America में, क्योंकि ये चौथा देश है, जिस तरह से हमने देखा होंडुरास में हुआ, पेरू में हुआ, तो क्या एक दूसरे ढंग का वैकल्पिक पॉलिटिकल सीन बन रहा है इन देशों में?
देखिए, वामपंथी का उतार चढ़ाव लैटिन America में लगातार होते आया है और पिछले बार भी देखे होंगे वेनेजुएला, बोलीविया, ब्राज़ील, इन सब जगहों में इस तरह से वामपंथी एक बाढ़ कह सकते हैं, वेव कह सकते हैं, आई थी।
हम्म।
इसके बाद राइट विंग चेंजेस भी हुई है। वेनेजुएला में नहीं हो पाए, जंग वंग करके कोशिश किया, बहुत सारे अमरीकी हमला रहे वहाँ पर, वो नहीं कर पाए। पर दूसरे जगहों पे वो हंडूरस में सरकार गिरा दिया उन्होंने और इसके बाद उनके चुनाव जो था उसको जिस तरह से किया तो हंडूरस में राइट काफ़ी रहा इस बार हारने के पहले।
जी। हम्म।
अर्जेंटीना में भी इस वक्त बदलाव हो चुका है।
जी।
तो ये जो चीज़ें हैं इस वक्त सबसे अहमियत रखती है चिली की, इसलिए कि
क्योंकि बहुत साल बाद हुआ, 73 के बाद।
एक एक तो 73 के बाद और उसके पहले आपकी वहाँ पर ये रेफरेंडम हो चुका है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनना चाहिए या नहीं, जिस पे साल्वाडोर आयंदे को गिराने के बाद पिनोचे जो नया कॉन्स्टिट्यूशन वहाँ लाया था, जिसके पीछे America का पूरा ड्राफ्ट था, जिससे जिसको न्यू लिबरलिज्म लिबरलिज्म करते हैं, न्यू लिबरलिज्म का नीम अगर पड़ा है तो वो चिली से पड़ा है। इस पिनोचे का डिक्टेटोरियल डिक्टेटोरियल कू के बाद वहाँ जो कॉन्स्टिट्यूशन लाया गया था वहाँ से शुरू हुआ है। इनफैक्ट जो प्राइवेटाइजेशन बिजली वगैरह का मार्गरेट थैचर जिसका श्रेय पाते हैं पाती है, वो एक्चुअली चिली में पिनोचे ने किया था उसके पहले। तो न्यू लिबरलिज्म की शुरुआत कॉन्स्टिट्यूशनली शुरू हुआ था चिली से। तो उस कॉन्स्टिट्यूशन को वापस लेना, निकाल देना और एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाना की रेफरेंडम चिली में अभी कुछ महीने पहले होकर वहाँ पर लेफ्ट इस बात को जीती कि नया कॉन्स्टिट्यूशन होगा। पर अगर वहाँ पर बोरिच प्रेसिडेंट नहीं बनते, बोरिच के चुनाव एक डेढ़ महीने दो महीना पहले हो चुका है, अभी तो वो स्वेरिंग इन हो रहा है, स्वेरिंग इन हो रहा है।
जी। हम्म। स्वेरिंग इन हुआ है।
अगर उनको पाल प्रेसिडेंट वो नहीं जीत पाते, राइट विंग प्रेसिडेंट बनता तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जो कोशिश थी वो नकारा जाता। तो ये बहुत ज़रूरी था इस बार कि ऐसे कैंडिडेट आए कि वो उस आइडेंटिटी का विरोध करता हो जो पिनोचे ने शुरू किया था। और बोरिच इस बात पे जीता है, वो इस बात पे नहीं जीता है कि वो वामपंथी कैंडिडेट है, वो कुछ हद तक सोशल डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक कह सकते हैं, कुछ हद तक वोक पॉलिटिक्स जो आज कहते हैं तो उसको उसका स्वीकार करता है, ये उसका एक खासियत रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक डेमोक्रेटिक चेंज ज़रूर है क्योंकि वो उस कॉन्स्टिट्यूशन का नकार रहा है जो कि आया था इसके ज़रिए, एक कू के ज़रिए, जिस कू में आइंदे मारे गए थे, बहुत सारे लोग मार, मारे गए थे, बड़े पैमाने पे नौजवान की कत्ल, नौजवानों की कत्ल हुई थी सालों तक, हज़ारों लोगों को मारा था और कैद में रखा था, उससे भी काफ़ी गुना ज़्यादा, और बहुत सारे बाहर भी चले गए।
और पूरी तानाशाही रिजीम ने करीब हजारों लोगों को हम्म, हजारों लोगों को मारा था।
पाब्लो नेरुडा का जान इसी में गई।
जी।
अब तो खबर ये है कि उसको पॉइजन किया गया था, उसकी सबूत आ चुका है। तो ये सब जो इतिहास है उस इतिहास को नकारने के लिए बोरिस का जीत बहुत अहमियत रखता था। और वो सब अभी जो उसका स्वेरिंग इन हो गया है, इसका मतलब उसको बदलना America के लिए संभव नहीं होगा।
और उसके बाद अब हमें दिखाई दे रहा है कि columbia में भी पेट्रो सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कि वो बड़ी जीत की तरफ हैं और पूरी की पूरी जो प्रक्रिया है और यहाँ पर भी जो पूरा चुनाव रहा वह आर्थिक नीतियों को चुनौती देने वाला, नए ढंग से बिल्डअप करने वाला दिखाई देता है कोलंबिया में भी।
देखिए, कोलंबिया एक कॉम्प्लिकेटेड इतिहास से गुजरा है और उस पर सबसे बड़ी बड़ी बात जो है कि एक बहुत लंबा वहाँ पर गेरिला वॉरफेयर चला है वो फार्क के नेतृत्व में। और भी ग्रुप्स थे जो इस लड़ाई को लड़ रहे थे, फार्क सबसे ज़्यादा उस पर अगुवाई कर रहा था। और एक पीस, बड़े लंबे अरसे के बाद एक पीस पैक्ट वहाँ से हुआ था। पर दिक्कत यह है कि पीस पैक्ट होने के बाद जो डूकू, आइवान डूकू जो उसका पहला प्रेसिडेंट, इस, इस इलेक्शन के पहले जो प्रेसिडेंट थे, उन्होंने बल्कि बल्कि जितना पीस पैक्ट के प्रोविजंस थे उसको लागू नहीं किया था। तो इसीलिए पीस पैक्ट का अगर फल निकालना है कोलंबिया के लिए, बहुत लंबे अरसे की लड़ाई ख़त्म करके एक शांतिपूर्ण ढंग से नया समाज की ओर अगर बढ़ना चाहते हैं तो ये ज़रूरी था कि आइवान डुकू की जो पार्टी है वो पराजित हो, वो इस बार हुआ है। तो वो अभी पांचवा स्थान पे चला गया सेनेट में, असेंबली में भी काफ़ी नीचे स्थान पे चला गया।
और पेत्रो खुद ही एम नाइनटीन गुरिल्ला टीम से इतिहास रहा
उनकी इतिहास रही है, उससे आया है, पर बहुत बहुत सालों से वो पार्लियामेंट पॉलिटिक्स, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में है। दूसरी बात यह है कि वहाँ पर बहुत सारे पार्टियों की समन्वय से ही वहाँ सरकार चलती है, क्योंकि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है, मल्टी पार्टी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, कॉम्प्लेक्स इलेक्टोरल सीन है। हमारे यहाँ जो होता है ना, फर्स्ट पास द पोस्ट कहते हैं, जो पहला नंबर है वही चुना जाता है। वहाँ पर मल्टीपल कैंडिडेट्स होते हैं और इस तरह से चुनाव नहीं होता है। इसीलिए एक क्लियर मेजॉरिटी एक पार्टी को वहाँ इस आसानी से नहीं मिलता। तो कोalition जो बनना है वहाँ पे, लेफ्ट डेमोक्रेटिक पार्टीज की कोalition वहाँ बनने की संभावना काफ़ी इस वक्त उज्जवल दिखाई दे रहा है। और इनकी इलेक्शन भी होगा मई में, first first round presidential election होगा। 40 परसेंट से अगर किसी को वोट मिलता है तो सरासर वो प्रेसिडेंट बन जाएंगे, नहीं होगा तो रन ऑफ इलेक्शन होगा जून में। तो अभी मई मई और जून तक हमें इंतजार करना पड़ेगा।
जी।
ये सेनेट और असेंबली में डूकू की पार्टी की भारी बहुमत से पराजय हुई है और जो अभी भी राइट कुछ हद तक असेंबली और सेनेट को कंट्रोल करेगा।
हम्म।
ऐसा नहीं कि क्लियर लेफ्ट मेजॉरिटी आ गया दोनों जगह पे, उसका एक क्या कहेंगे लगाम तो रहेगा, पर अगर प्रेसिडेंट पेट्रो बन जाते हैं तो इस पे ज़रूर कोलंबिया शांति की ओर बढ़ने का संभावना काफ़ी उज्जवल दिखाई देता है।
तो निश्चित तौर पे ये भी दिखाई दे रहा है कि जिन नीतियों, जिन आर्थिक नीतियों पर America इस पूरे इलाके में लंबे समय से कब्जा करके उसको एक प्रयोगस्थली बनाया था, उसका जवाब अलग अलग शेड्स में मिल रहा है और शायद ये देश दुनिया के लिए दो, दोनों शांति के लिहाज से और आर्थिक शांति के लिहाज से भी बेहतर रहेगा, ये हम उम्मीद कर सकते हैं कम से कम। हमें ये निश्चित तौर पे लगता है कि जिस समय युद्ध चल रहा है, युद्ध और सैंक्शंस चल रहे हैं, तमाम अलग अलग ढंग की तस्वीरें हमारे सामने आ रही हैं, उसमें जो बुनियादी मुद्दे हैं अर्थव्यवस्था के, नीतियों के और साम्राज्यवाद के खिलाफ उठती आवाज़ों के, उन पर भी चर्चा बेहद ज़रूरी है। देखते रहिए NewsClick. शुक्रिया।